Hello everyone, welcome back to our channel sweet home kitchen S H K. आज की हमारी रेसिपी है kadhi pakoda चावल। इस वीडियो में हमने राजस्थान स्टाइल की रेसिपी बनाई है। इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब न किया हो तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी क्लिक करें ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आपसे मिस न हो। तो आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। एक कप बासमती राइस को अच्छी तरह से वॉश करके आधे घंटे तक भिगो कर रखिए। तब तक हम कढ़ी बनाने की तैयारी कर लेते हैं। कढ़ी बनाने के लिए एक हांडी में एक कप ताज़ा दही ले। इसे इस तरह से अच्छे से विस्क करें। अच्छी तरह से विस्क करने के बाद इसमें पानी ऐड करें। अब फ्लेम ऑन करके इसे कंटिन्यूसली स्टिर करते रहिए। अब एक बाउल में दो टेबलस्पून बेसन ले। इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करें। इसे अच्छी तरह से मिक्स करें ताकि इसमें कोई भी गुठलियाँ न रहे। जब दही अच्छी तरह से गर्म हो जाए तब इसमें बेसन का मिक्सचर ऐड करें। इसे कंटिन्यूसली स्टिर करते रहिए। अच्छा गर्म होने के बाद इसे साइड में रख दें। अब एक तड़का पैन में एक टेबलस्पून घी गरम करें। इसमें एक टीस्पून मेथी के बीज ऐड करें। गोल्डन ब्राउन होने तक इसे फ्राई करते रहिए। अब इसमें एक टीस्पून राई और जीरा ऐड करें। तीन चॉप की हुई हरी मिर्च, पाव चम्मच हींग। अब इस तड़के को गरम किए हुए दही में ऐड करें। अब फिर से फ्लेम ऑन करके इसे कंटिन्यूसली स्टर करें। इसमें एक पिंच हल्दी पाउडर, एक पिंच लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून धनिया पाउडर और सेंधा नमक अपने स्वाद के अनुसार ऐड करें। इसे कंटिन्यूसली स्टर करते रहिए। अब इसमें हाफ टी स्पून कस्तूरी मेथी ऐड करें। चावल को पकाने के लिए एक भगोने में तीन ग्लास पानी गरम करें। इसमें भिगोए हुए चावल और नमक ऐड करें। इसे ढककर पकने दें।
उबाल आने तक इसे कंटिन्यूसली स्टिर करते रहिए। उबाल आने पर इसे साइड में रख दें। हम इसमें एक और तड़का ऐड करेंगे, ये कम्प्लीटली ऑप्शनल है। घी गर्म होने के बाद इसमें राई, जीरा और हींग ऐड करें। 10 से 15 कड़ी पत्ते अच्छे से फ्राई करने के बाद इसे तैयार की हुई कड़ी में ऐड कर ले। इसमें दो टेबलस्पून ताज़ी कटी हुई धनिया के पत्ते ऐड करें। पापड़ तैयार करने के लिए हमने तड़का पैन में पापड़ को इस तरह से कटोरी के शेप में रखा है। इसे इस तरह से प्रेस करें। हमारा कटोरी पापड़ तैयार है, इसे साइड में रख दे। कढ़ी में डालने के लिए छोटे छोटे पकोड़े तैयार करें। पकोड़े बनाने की रेसिपी का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। प्लेटिंग करने के लिए एक सर्विंग प्लेट लें। इसमें तीन चम्मच कड़ी पोर करें। अब इसके बीच में एक कटर या फिर कोई भी रिंग रखें। अब इस रिंग में चावल फिल करें। इसे इस तरह से प्रेस करते हुए फिल कर ले। इसे हल्का हल्का प्रेस करते हुए फिल कर ले। अब धीरे से रिंग को निकाल ले। अब तैयार किया हुआ कटोरी पापड़ रखें। फ्राई किए हुए पकोड़े इस कटोरी पापड़ में रखें। फ्राई की हुई हरी मिर्च और धनिया के पत्ते से इसे गार्निश करें। हमारी राजस्थानी स्टाइल पकोड़ा kadhi chawal तैयार है। इसे गर्मा गर्म सर्व करें। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you for watching the video. Please like, share and subscribe to our channel.